Hello friends, आज हम पढ़ेंगे chapter one biology class twelfth NCERT, जिसका नाम है reproduction in organisms. मैं बहुत ही सिंपल तरीके से डिटेल्ड वे में आपको आज ये चैप्टर समझाऊंगी। मेन पॉइंट्स जो टॉपिक्स कवर करने हैं वो मैंने अभी आपके सामने लिखे हैं। आप इस वीडियो को पूरा समझने के लिए एंड तक देखिए ताकि आपको ये कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। और वीडियोस देखने के लिए डिफरेंट सब्जेक्ट के सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास के आप नीचे लिंक्स में उस पर क्लिक करके आप अलग-अलग वीडियोस देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको latest videos updates six to twelfth class के मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। जो दो मेन टॉपिक्स रहेंगे वो रहेंगे asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction में cell division, binary fission, budding पढ़ेंगे। एसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्पोर्स क्या होते हैं, zoospore, conidia, buds, gemmule, vegetative propagation के मेथड, फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस कैसे asexual reproduction में रोल प्ले करता है, ये हम आज डिटेल में पढ़ेंगे। सेक्सुअल reproduction में मेल गैमीट्स कैसे बनते हैं, फीमेल गैमीट्स कैसे बनते हैं, इवेंट्स ऑफ सेक्सुअल reproduction क्या है। तीन मेन इवेंट्स होते हैं reproduction के, pre fertilization, fertilization and post fertilization. इनके अंदर के कंसेप्ट जो हैं gametogenesis, gamete transfer, syngamy, zygote formation, embryogenesis, इस सबको हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं इजी टॉपिक जो कि है लाइफ स्पैन। लाइफ स्पैन क्या होता है? हर ऑर्गेनिज्म का जीवित रहने का एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड होता है। बर्थ से नेचुरल डेथ ऑफ ऑर्गेनिज्म के समय को हम लाइफ स्पैन रिप्रेजेंट करते हैं और ये हर ऑर्गेनिज्म का अलग-अलग होता है। लाइफ स्पैन साइज पर डिपेंड नहीं करता ऑर्गेनिज्म के, जैसे कि एग्जाम्पल क्रो और पैरट का जो साइज है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, मगर फिर भी उनका लाइफ स्पैन बहुत वाइड डिफरेंस शो करता है। वो मैं आपको आगे टेबल में बताऊंगी कैसे। इसी तरह से मैंगो ट्री और पीपल ट्री के लाइफ स्पैन में भी डिफरेंस है। चाहे कोई भी लाइफ स्पैन हो, death of every organism is certain. कोई भी ऑर्गेनिज्म इमॉर्टल नहीं है एक्सेप्ट सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म जैसे कि बैक्टीरिया वगैरह, वो दोबारा ग्रो कर जाता है अगर उसकी डेथ हो भी जाए। इसके अलावा कोई भी ऑर्गेनिज्म इमॉर्टल नहीं है। ये देखिए, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है जिसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स की फोटोज दी गई हैं। कुछ ने आपको लिख के दिए हैं और कुछ के लाइफ स्पैन उन्होंने आपसे पूछे हैं। तो आगे मैं आपको एक कंप्लीट टेबल की फॉर्म में इन सब के लाइफ स्पैन्स दिखा के कंपेयर करके बताती हूँ।
देखिए अभी मैंने आपको बताया पैरट और क्रो, उनका साइज बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, फिर भी देखिए उनके लाइफ स्पैन में कितना डिफरेंस है। 15 इयर्स क्रो का लाइफ स्पैन है और पैरट का 140 इयर्स है। इसी तरह बनाना ट्री का देखिए लास्ट में 25 इयर्स है और बैनियन ट्री का 200 इयर्स है, जबकि दोनों जो हैं वो ट्री हैं। तो ये सारे जो हैं लाइफ स्पैन ऑर्गेनिज्म के अलग-अलग हैं, वो मैंने आपको इस टेबुलर फॉर्म में दिखाए हैं, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है reproduction. What is reproduction? It is defined as a biological process जिसके अंदर एक ऑर्गेनिज्म एक नए यंग वन को बर्थ देता है सिमिलर टू इटसेल्फ। स्पीशीज, एक स्पीशीज का ऑर्गेनिज्म अपनी ही स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म को बर्थ देगा, जैसे ह्यूमन ह्यूमन को देगा, डॉग डॉग को देगा, और वो जो ऑफस्प्रिंग है वो ग्रो करेगा, मैच्योर करेगा और इन टर्न फिर से एक नया ऑफस्प्रिंग बनाएगा। तो ये बर्थ, ग्रोथ और डेथ की साइकिल चलती रहती है, इसे हम reproduction कहते हैं। reproduction जो है वो स्पीशीज की कॉन्टिन्यूटी को इनेबल करता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। ये मैं जब चैप्टर 5 principles of inheritance and variation cover करूंगी तो मैं वहां पे आपको डिटेल में बताऊंगी कि किस तरह से reproduction के थ्रू जेनेटिक variation क्रिएट होती है और आगे ऑफस्प्रिंग में इनहेरिट भी होती है। ये हम आगे आने वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है types of reproduction. Based on whether there is a participation of one organism or two organism in the process of reproduction, it is of two type कि एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है जिससे ऑफस्प्रिंग बन रहे हैं, या दोनों पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं ऑपोजिट सेक्स के जिससे ऑफस्प्रिंग बन रहा है। उसके बेस पे reproduction को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल reproduction. उनको डिटेल में पढ़ते हैं। टाइप 1 है एसेक्सुअल, जिसमें ऑफस्प्रिंग जो है वो एक सिंगल पेरेंट से ही बनता है, विद और without the involvement of gamete formation. तो उस टाइप के reproduction को हम एसेक्सुअल कहते हैं। और अब जब दो पेरेंट्स इन्वॉल्व हो ऑपोजिट सेक्स के रिप्रोडक्टिव प्रोसेस में, जैसे कि मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन, तो उसको हम सेक्सुअल reproduction कहते हैं। इन दोनों में डिफरेंस भी बच्चों पेपर में आ जाता है, एग्जाम्पल के साथ डेफिनेशन और एग्जाम्पल पूछ लिया जाता है। पहला है asexual reproduction. In this method single parent ही कैपेबल है ऑफस्प्रिंग बनाने का, और क्योंकि variation नहीं आई है, एक फ्यूजन नहीं हुआ है गैमीट्स का, तो जो ऑफस्प्रिंग बनता है वो ना कि अपने आप के आइडेंटिकल होता है बल्कि अपने पेरेंट्स की भी एग्जैक्ट कॉपी होता है। तो इनके अंदर जेनेटिक variation नहीं है, इसलिए ये ऑफस्प्रिंग जो है वो एक दूसरे के एग्जैक्टली सेम होते हैं।
इनको हम क्लोन टर्म भी दे देते हैं, यूज कर लेते हैं इनके लिए। क्यों? क्योंकि ये मॉर्फोलॉजिकली और जेनेटिकली सिमिलर इंडिविजुअल है, कोई variation हुआ ही नहीं, इसीलिए इसको क्लोन टर्म भी कहा जाता है। ये पेपर में वन मार्क का क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। और asexual reproduction जो है वो किन ऑर्गेनिज्म में कॉमन है? जो कि सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है। कुछ सिंपल प्लांट्स और एनिमल्स जिनकी सिंपल ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर ये asexual reproduction का मेथड पाया गया है। अब जो प्रोटिस्ट हैं और मोनेरन्स हैं वो सिंपलेस्ट किंगडम है, आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा। इसमें क्या है, ऑर्गेनिज्म या पेरेंट सेल दो में डिवाइड कर जाता है माइटोसिस के प्रोसेस से और नया इंडिविजुअल बना देता है। इस प्रोसेस को हम सेल डिवीजन कहते हैं। तो आप देखिए सेल डिवीजन ही अपनी तरह अपनी तरह से एक मोड ऑफ reproduction है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म से कई सारे ऑर्गेनिजम्स बन जाते हैं और कोई variation नहीं आएगा इसमें। ये डायग्राम है यीस्ट का, जिसमें देखिए पेरेंट सेल है उस पर ऊपर छोटी सी बड बननी शुरू हो गई है धीरे धीरे। अब वो बड पहले छोटी होगी, फिर वो बड़ी होती जाएगी और धीरे धीरे वो इस पेरेंट बॉडी से डिटैच कर जाएगी और जहाँ पे भी उसको सूटेबल कंडीशंस मिलेंगी वो एक फिर से नया ऑर्गेनिज्म ग्रो कर देंगी। तो ये यीस्ट के अंदर बडिंग का प्रोसेस देखा गया है, जो क्या है, एसेक्सुअल मेथड ऑफ reproduction है। दूसरा एग्जाम्पल है एमीबा का। ये आपकी एनसीईआरटी की बुक में डायग्राम दिए गए हैं। देखिए एनसीआर न्यूक्लियस जो है अमीबा का, पहले वो डिवाइड करेगा दो में, उसके बाद फिर सेल डिवाइड करेगा दो में। तो देखिए आप अमीबा में कैसे दो पार्ट्स में डिवीजन हो गई है और एक मेन सेल से दो डॉटर सेल बन गए हैं और ये जो दो डॉटर सेल हैं ये मैच्योर करके दो ऑर्गेनिजम्स बना देंगे। तो ये जो फिजन हुई है, टूटना हुआ है एक सेल का दो में, ये भी एक तरह से एसेक्सुअल मोड ऑफ reproduction है। बहुत सारे सिंगल सेल ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे अभी हमने अमीबा पढ़ा, ये बाइनरी फिजन से रिप्रोड्यूस करते हैं, जिसमें जो एक सेल है वो दो हाफ्स में डिवाइड कर जाता है, जो रैपिडली एक एडल्ट में ग्रो कर जाता है। यही चीज पैरामीशियम में भी देखी गई है, बाइनरी फिजन। बाइनरी मतलब दो, फिजन मतलब टूटना, एक सेल का दो में टूटना। और जब कंडीशंस अनफेवरेबल हैं तो अमीबा बाइनरी फिजन नहीं करेगा, वो अपने आसपास एक कवरिंग और सिस्ट बना लेगा और इस फिनोमिनन को हम इंसिस्टेशन कहते हैं। तो जब कंडीशंस फेवरेबल होंगी तो बाइनरी फिजन से रिप्रोड्यूस करेगा और जब कंडीशंस फेवरेबल नहीं होंगी तो वो अपना सीडोपोडिया विड्रॉ करके अपने आसपास कवरिंग बना लेगा।
जैसे ही कंडीशंस फेवरेबल आएंगी, जो ये जो इंसिस्टेड अमीबा है ये फिर से फिजन, अब यहाँ पे मल्टीपल फिजन भी हो सकती है, उससे डिवाइड करेगा और बहुत सारे माइन्यूट अमीबा बना देगा और वो जो वॉल बनी थी वो बर्स्ट हो जाएगी, उसमें से ये अमीबा के स्पोर्स लिबरेट हो जाएंगे मीडियम में और नया अमीबा बना देगा। और इस प्रोसेस को यहाँ पे स्पोरुलेशन कहा गया है। यीस्ट के अंदर जो डिवीजन होती है वो अनइक्वल होती है और जो स्मॉल बड बनती है वो उसके साथ इनिशियली अटैच रहती है पेरेंट सेल के साथ और उसके बाद सेपरेट होके मैच्योर हो जाती है। इस प्रोसेस को बडिंग कहते हैं। ये मैंने आपको पहले डायग्राम के थ्रू एक्सप्लेन कर ही दिया है। तो बडिंग, बाइनरी फिजन, इन सब की डेफिनेशन भी पेपर में पूछ ली जाती है बच्चों, एग्जाम्पल के साथ, डायग्राम के साथ। तो ये मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है सिंपल वे में कि ये दोनों प्रोसेस क्या हैं। अब जो कुछ फंजाई हैं और कुछ सिंपल प्लांट्स हैं जैसे कि एल्गी, एल्गी भी एक प्लांट है क्योंकि वो रिप्रोडक्टिव है, फोटोसिंथेटिक है, ग्रीन है, इसलिए उसको भी हम प्लांट कहते हैं। ये सब भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स के थ्रू ग्रो करते हैं आगे। और वो कॉमन स्ट्रक्चर्स क्या हैं, जूस्पोर, कोनिडिया, बड, जेम्यूल्स, ये सारे रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं। ये डायग्राम के थ्रू मैंने दिखाया है, ये एनसीईआरटी का डायग्राम है फिगर 1.3। जैसे कि जूस्पोर बने क्लेमाइडोमोनास में, जूस्पोर मतलब जू मतलब मोटाइल जिसमें फ्लैजिला है। ये कोनिडिया है पेनिसिलियम फंगस के। उसके बाद हाइड्रा के अंदर बड दिखाई है जो पेरेंट बॉडी से डिटैच हो जाएगी तो एक नया ऑर्गेनिज्म बना देगी। और जम्यूल्स इन स्पॉन्ज, ये एक तरह से स्पोर्स हैं जो पूरे फिल्ड होते हैं उसमें स्पॉन्ज में, जैसे ही कंडीशंस फेवरेबल होंगी ये बर्स्ट करके न्यू ऑर्गेनिज्म बना देंगे। तो ये क्वेश्चन भी बच्चों पेपर में आता है, जम्यूल्स क्या हैं, डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करो, किस ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, मैंने क्लियर कर दिया है। कुछ ऑर्गेनिज्म में जैसे कि एनिमल्स और कुछ सिंपल ऑर्गेनिज्म में एसेक्सुअल टर्म यूज होती है, मगर प्लांट्स जो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं उसमें हम क्या टर्म यूज कर लेते हैं, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। तो वेजिटेटिवली वो जो रिप्रोड्यूस करते हैं जिसमें runners, rhizome, sucker, tuber, offset, bulb बनता है, इनके थ्रू प्लांट्स भी नया ऑफस्प्रिंग बनाते हैं। इन स्ट्रक्चर्स को वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स कहते हैं। अब देखिए ये डायग्राम फिगर 1.4 है एनसीईआरटी का, जिसमें प्लांट्स के वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स दिखा रखे हैं, ए वेजिटेटिव मेथड ऑफ reproduction. ये पहला है पोटैटो का जिसमें आईज हैं जिसके अंदर से एक नया पोटैटो निकल आता है। उसके बाद ये जिंजर का राइजोम है, जब वो सॉइल के साथ मिलेगा तो नया प्लांट मिल जाएगा। इसी तरह से अगेव का बल्बिल है। ब्रायोफिलम लीफ की एडवेंटिशियस बड्स हैं, लीफ बड्स ऑफ ब्रायोफिलम। और ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जाता है कि ब्रायोफिलम किस तरह से वेजिटेटिवली रिप्रोड्यूस करता है।
कुछ ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो बॉडी है वो डिस्टिंक्ट पीसेस और फ्रेगमेंट्स में टूट जाती है, जैसे बाइनरी फिजन हुआ, दो में डिवाइड किया। अब अगर अलग अलग पीसेस में बॉडी टूट जाए तो वो भी नया ऑफस्प्रिंग बना सकती है। इस मेथड को कहते हैं फ्रेगमेंटेशन, मतलब टुकड़े हो जाना। ये हाइड्रा में देखा गया है। ये देखिए डायग्राम के थ्रू मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि कैसे एडल्ट हाइड्रा में फ्रेगमेंटेशन हुई और दो नए मैच्योर हाइड्रा बन गए। नेक्स्ट टॉपिक है टेरर ऑफ बंगाल। ये भी क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है कि टेरर ऑफ बंगाल किसे कहते हैं और क्यों कहते हैं। ये वाटर हाइसिंथ एक्वेटिक प्लांट है जो एक तरह से वीड है जो अपने आप स्टेगनेंट वाटर पे, खड़े पानी पे ग्रो करता जाता है। उस प्लांट, उस वाटर की ऑक्सीजन सारी ले लेता है, जिसकी वजह से उसमें जो फिशेज होती हैं उनकी डेथ हो जाती है, इसलिए इसको टेरर ऑफ बंगाल कहा गया है। ये प्लांट इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया क्योंकि इसकी लीव्स बहुत ब्यूटीफुल थी, उनकी शेप बहुत अट्रैक्टिव थी, और क्योंकि ये वेजिटेटिवली प्रोपगेट करता है, देखिए एसेक्सुअली प्रोपगेट करता है एट फिनोमिनल रेट और पूरे वाटर बॉडी पे बहुत ही कम टाइम में स्प्रेड कर जाता है, इसलिए बहुत मुश्किल है इससे छुटकारा पा पाना। It's very difficult to get rid of them. ये है वाटर हाइसिंथ और या टेरर ऑफ बंगाल का डायग्राम। देखिए ये जो प्लांट है ये बहुत ही कम टाइम में पानी के ऊपर पूरा मैसिवली ग्रो कर जाएगा, इसीलिए इसको टेरर ऑफ बंगाल कहते हैं। लीव्स जो हैं वो बहुत ग्रीन हैं, ब्यूटीफुल हैं, इसीलिए इसको इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट टॉपिक है कि जो दूसरे प्लांट्स हैं जैसे कि potato, sugar cane, banana, dahlia, ये सब कैसे कल्टीवेट किए जाते हैं। तो ये भी उन्हीं की तरह कल्टीवेट किए जाते हैं जैसे पीछे डायग्राम हमने देखा था, किसी प्लांट किसी में से बड निकल रही है पोटैटो में से, जिंजर के अंदर राइजोम है, बनाना में भी राइजोम होता है जिससे कि वो ग्रो करता है। ये जो पार्ट हैं ये बहुत मेरिस्टेमेटिक होते हैं, एक्टिवली ग्रोइंग होते हैं और जैसे ही ये सेल सॉइल के कांटेक्ट में आते हैं ये एक नया पौधा बना देते हैं। तो इस तरह से अलग-अलग प्लांट्स का वेजिटेटिवली कल्टीवेशन करना बहुत इजी होता है। जब आप केयरफुली देखें इन प्लांट्स को, अगर आपने नोटिस किया हो तो इनके अंदर नोड्स होते हैं, छोटे-छोटे से स्क्रैच होते हैं, जहाँ से ये पौधा जो है वो एक्टिवली मेरिस्टेमेटिकली ग्रो करता है। जैसे ही ये नोड्स जो हैं ये डैम्प सॉइल या वाटर के कांटेक्ट में आते हैं, वहीं से एडवेंटिशियस रूट्स पहले निकलनी शुरू होती हैं, उसके बाद पौधा बनता है, फिर मेन रूट्स बन जाती हैं और एक नया मैच्योर पौधा बन जाता है। तो ये सारी टेक्निक्स जो हैं वो गार्डनर्स और फार्मर्स जो हैं यूज़ करते हैं इन प्लांट्स को वेजिटेटिवली ग्रो के लिए, ताकि आगे जो है इसको मार्केट में सेल किया जा सके। ये मेथड जो हैं वो प्लांट्स को बड़ा करने में, आगे बढ़ाने में बहुत ही आसान रोल प्ले करते हैं, जल्दी हो जाता है ये process as compare to sexual reproduction. ये देखिए पोटैटो के अंदर बड है, आई है, उसको जब सॉइल में ग्रो किया या उसको सॉइल मिली या डैम्प कंडीशन मिली तो एक नया पौधा बन गया। इसी तरह से मैंने शुगर केन प्लांट में यहाँ पे एक बड है जो अगर सॉइल में मिलेगी तो एक नया शुगर केन प्लांट बना देगी। ये फिर से ब्रायोफिलम का डायग्राम मैंने आपको दिखाया है क्योंकि ये पेपर में आता है, इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से लीफ के ऊपर जो एडवेंटिशियस बड है उससे एक छोटे-छोटे से प्लांटलेट्स निकल रहे हैं, यंग प्लांट वहां से डेवलप हो रहा है मार्जिन ऑफ लीफ से, जो कि एक नया पौधा बन जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है main important second topic sexual reproduction. अभी तक हमने asexual reproduction को डिटेल में पढ़ा, अब हम सेक्सुअल reproduction को डिटेल में पढ़ेंगे। इसमें बच्चों आपको पता ही है क्या होता है, मेल एंड फीमेल गैमीट्स होते हैं ऑपोजिट सेक्स के, जिनका फ्यूजन होता है तो जाइगोट बनता है और एक नया ऑर्गेनिज्म बन जाता है। अब सेक्सुअल फेज में जाने से पहले कुछ प्री फेज होते हैं, जैसे कि जुवेनाइल फेज क्या होता है, ये भी पेपर में एक नंबर का आता है। कुछ ऑर्गेनिज्म में या फिर ज़्यादातर ऑर्गेनिजम्स में एक सर्टेन स्टेज होती है, they have to reach a certain stage of growth and maturity in their life before they can reproduce sexually. तो वो सेक्सुअलिटी तक पहुंचने से पहले जो फेज ऑफ ग्रोथ होता है उसे हम जुवेनाइल फेज कहते हैं। प्लांट्स में इसको हम वेजिटेटिव फेज का नाम दे देते हैं और ये हर ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग ड्यूरेशन का होता है। अब नेक्स्ट टॉपिक है इसी में annual versus biennial versus perennial species के ये क्या होते हैं। जो एनुअल और बाइनियल प्लांट्स होते हैं उनमें तो ये सारे vegetative, reproductive, senescent phase clear होते हैं, मगर पेरेनियल स्पीशीज के अंदर इनको डिफाइन करना बहुत मुश्किल होता है। अब ये कुछ एडिशनल डायग्राम के थ्रू मैंने आपको ये कंसेप्ट समझाने की कोशिश की है कि एनुअल प्लांट क्या होता है, a plant that complete its life cycle in one year. और बाइनियल का क्या मतलब है, जिसको दो ग्रोइंग सीजन चाहिए अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए। और पेरिनियल जो है वो शॉर्ट लिव्ड भी हो सकता है और लॉन्ग लिव्ड भी हो सकता है। अब बैम्बू स्पीशीज जो है प्लांट की ऐसी स्पीशीज है जिसमें अनयूजुअल फ्लावरिंग पैटर्न देखा गया है। ये क्वेश्चन भी आता है पेपर में कि बैम्बू स्पीशीज में ऐसा क्या अनयूजुअल पैटर्न है, तो वो उसका फ्लावरिंग पैटर्न है, वो क्या है। ये देखिए बैम्बू स्पीशीज जिसके अंदर 50 से 100 सालों के बाद फ्लावरिंग देखी जाती है, once in their life time, large number of fruits बनाते हैं और मर जाते हैं। डायग्राम में देखिए rarely seen flowering in bamboo plant है। इस दौरान मास एंड ग्रिगेरियस फ्लावरिंग होती है इस बैम्बू स्पीशीज के अंदर।
एक और प्लांट है, ये भी पेपर में पूछा जाता है, स्ट्रोबिलैंथस कुंठियाना, जिसे हम नीला कुरंजी कहते हैं। इसके फ्लावर्स बहुत ही ब्यूटीफुल हैं। इसमें भी 12 साल में एक साल में एक बार ही फ्लावरिंग होती है। मैसिव फ्लावरिंग की वजह से केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु में इसे इंट्रोड्यूस किया गया और टूरिस्ट स्पॉट बनाया गया। नेक्स्ट टॉपिक है oestrus cycle versus menstrual cycle. ये क्या होते हैं, डिफरेंस आता है पेपर में। नॉन प्राइमेट्स जो होते हैं जैसे कि काउ, शीप, रैट, डियर, इनमें जो साइक्लिक चेंजेस होते हैं रिप्रोडक्शन के उसे हम ऊस्ट्रस साइकिल कहते हैं। और जो प्राइमेट्स होते हैं जैसे मंकीज, हम ह्यूमंस, उसमें जो साइक्लिक चेंजेस होते हैं रिप्रोडक्शन के उसे हम मेंस्ट्रुअल साइकिल कहते हैं। तो ये जो दोनों कंसेप्ट हैं ये डिफरेंस की फॉर्म में पेपर में पूछ लिए जाते हैं विद एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट जो डिफरेंस पेपर में आता है वो है seasonal breeder versus continuous breeder. क्या डिफरेंस है, नाम से पता चल रहा है, जो सीजन में रिप्रोड्यूस करेंगे उनमें जो चेंजेस हैं वो सीजनल होंगे, उनको हम सीजनल ब्रीडर कहते हैं। और जो actively throughout their phase reproduce करते हैं उन्हें हम कंटिन्यूअस ब्रीडर्स कहते हैं। Next topic, what is meant by growing old. अब जब ओल्ड हो जाता है कोई इंसान तो क्या होता है, उसका रिप्रोडक्टिव फेज जो है वो ख़त्म हो जाता है, सेनेसेंस और ओल्ड एज की तरफ वो बढ़ जाता है। और मेन चेंजेस क्या देखे गए हैं, जैसे ह्यूमंस में मेटाबॉलिज्म कम हो जाता है, उसके बाद कोई काम करने की क्षमता कम हो जाती है, and old age ultimately leads to death. इसी तरह से पौधों में देखा जाता है कि पत्तियां मुरझा जाती हैं या झड़ जाती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है events in sexual reproduction. Sexual reproduction एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स एलेबोरेट प्रोसेस है, फिर भी उसमें एक रेगुलर सीक्वेंस होती है जिसमें फ्यू गैमीट्स बनते हैं, उनका फ्यूजन होता है, जाइगोट बनता है और एम्ब्रियोजेनेसिस होती है, मतलब एम्ब्रियो बनता है। और थ्री स्टेजेस में डिवाइड कर गया किया गया है इसको, इवेंट्स को। पहले है प्री फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन से पहले के प्रोसेस, फिर है फर्टिलाइजेशन जब हो जाता है तब क्या होता है, और पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद जो इवेंट्स हैं उनको डिस्क्राइब किया गया। तो आगे हम इन तीनों को डिटेल में एक एक करके पढ़ते हैं। पहला है प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट। जैसे नाम से पता चल रहा है कि पहले गैमीट्स बनेंगे, उसके बाद उनका फ्यूजन होगा। तो गैमीट्स बनने के बाद गैमीट का ट्रांसफर भी होगा। तो two main pre fertilization event क्या है, गैमीटोजेनेसिस मतलब गैमीट्स का बनना, और फिर उसके बाद उस गैमीट का उस प्लेस पे ट्रांसफर होना जहाँ पे उसकी फ्यूजन होके जाइगोट बनेगा। और गैमीटोजेनेसिस में मेल एंड फीमेल गैमीट्स बनेंगे जो कि हैप्लॉइड सेल्स होंगे।
अब कुछ एल्गी है जिनमें गैमीट्स जो हैं वो सिमिलर होते हैं अपीयरेंस में कि उनको कैटेगराइज करना मुश्किल है मेल एंड फीमेल गैमीट्स में। ऐसी कंडीशन को हम होमोगैमीट्स या आइसोगैमीट कहते हैं। होमो मतलब सेम, और आगे हम देखेंगे कि हेट्रोगैमीट्स होते हैं, हेट्रो मतलब डिफरेंट। देखिए ए पार्ट में फिगर के दोनों गैमीट्स जो हैं वो सिमिलर हैं और बाकी दोनों के अंदर आप डायग्राम में देख सकते हैं एक का साइज बड़ा है और एक का साइज छोटा है। तो जो सेम होते हैं उन्हें हम होमो या आइसोगैमीट्स कहते हैं। However in majority of sexually reproducing organism जो गैमीट्स बनते हैं वो ज़्यादातर मॉर्फोलॉजिकली डिस्टिंक्ट ही होते हैं, तो इसलिए उन्हें हेट्रोगैमीट्स कहते हैं। जैसे कि ह्यूमंस, मेल गैमीट है उसे स्पर्म कह देंगे और फीमेल गैमीट है उसे ओवम कह देंगे। ओवम साइज में बड़ा होता है और स्पर्म साइज में छोटा होता है और उसमें मोटिलिटी होती है। मोटिलिटी होगी, छोटा होगा तभी वो एग तक पहुंच के उसके साथ फ्यूज कर पाएगा। तो इनको हम हेटेरोगैमीट्स कहते हैं। हेटेरो मतलब डिफरेंट। अब कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं बच्चों जो आपको पता होनी चाहिए। बायसेक्सुअल मतलब एक ही प्लांट में male and female reproductive structures हैं, या फिर यूनिसेक्सुअल मतलब अलग-अलग प्लांट्स में है, मेल एक में है, फीमेल एक में है। अब कुछ फंजाई और प्लांट्स में टर्म्स होमोथैलिक और मोनोशियस यूज किया जाता है to denote the bisexual condition, और heterothallic and dioecious term use की जाती है यूनिसेक्सुअल कंडीशन को डिनोट करने के लिए। अब जो फ्लावरिंग प्लांट है अगर उसमें मेल फ्लावर है तो उसको हम स्टेमिनेट कहेंगे क्योंकि उसमें स्टेमन है, और अगर वो फ्लावरिंग प्लांट जो यूनिसेक्सुअल है अगर उसमें फीमेल है तो उसको हम पिस्टिलेट प्लांट कहेंगे क्योंकि उसमें पिस्टल है। और कुछ फ्लावरिंग प्लांट में both male and female plants जो फ्लावर्स जो हैं वो सेम ही इंडिविजुअल में होते हैं तो मोनोशियस कह देंगे, और अगर अलग इंडिविजुअल में है तो उसे डायोशियस कह देंगे। एग्जाम्पल मोनोशियस का कुकुरबिट एंड कोकोनट, डायोशियस का papaya and date palm. Next topic है हर्माफ्रोडाइट एनिमल क्या होते हैं। जैसे कि अभी हमने पढ़ा सेक्सेस अलग-अलग होते हैं ऑर्गेनिज्म में, मगर कुछ ऑर्गेनिज्म में एक ही ऑर्गेनिज्म में दोनों सेक्सेस प्रेजेंट हो सकते हैं, both male and female reproductive organ, उसको हम हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। मतलब इस कंडीशन को हम हर्माफ्रोडाइट कहते हैं और एनिमल्स को हम हर्माफ्रोडाइट एनिमल कहते हैं। एग्जाम्पल है अर्थवर्म, स्पॉन्ज एंड टेपवर्म। बच्चों ये भी पेपर में डेफिनेशन और एग्जाम्पल पूछा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है गेमीट फॉर्मेशन हो गई, अब उसमें सेल डिवीजन कैसे होगी। अगर तो पेरेंट डिप्लॉयड है तो उसमें मियोसिस होगी तो हैप्लॉयड क्रोमोसोम वाला गेमीट बनेगा, और अगर हैप्लॉयड ही है पेरेंट तो उससे हैप्लॉयड ही गेमीट बन जाएगा। तो गेमीट्स तो हमेशा ही हैप्लॉयड होंगे, चाहे कि वो एक डिप्लॉयड पेरेंट से बने या फिर वो एक हैप्लॉयड पेरेंट से बने। हैप्लॉयड पेरेंट माइटोसिस से गेमीट बनाएगा, डिप्लॉयड पेरेंट मियोसिस से गेमीट बनाएगा।
रिडक्शनल डिवीजन, अब देखिए रिडक्शनल डिवीजन मतलब कि हैप्लॉइड सेल बनेगा मियोसिस से, क्योंकि मियोसिस को हम रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं, ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है। और जो डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है जिसमें ये गमीट्स बनता है, जिससे ये बनता है, उसको हम मियोसाइट कहते हैं, गमीट मदर सेल। देखिए डायग्राम में टू एन से दो एन हैप्लॉइड गमीट्स बन गए। मियोसाइट गमीट मदर सेल है जिससे मियोसिस से दो हैप्लॉइड गमीट बने। हैप्लॉइड मतलब उनमें 23 क्रोमोसोम है और डिप्लॉइड मतलब उनमें 46 क्रोमोसोम है। नेक्स्ट टॉपिक है गमीट ट्रांसफर। अब जब गमीट्स बने हैं तो उनका ट्रांसफर भी होगा, जैसे मैंने अभी बताया। Male and female gametes must be physically brought together to facilitate fusion या फर्टिलाइजेशन। और मेजॉरिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म में मेल गमीट मोटाइल होता है, फीमेल गमीट स्टेशनरी होता है। मगर कुछ एल्गी एंड फंजाई हैं जिनमें दोनों ही गमीट्स मोटाइल होते हैं, एक्सेप्शन होते हैं, जैसे ये डायग्राम में दिखाया है। देखिए दो मोटाइल गमीट्स का फ्यूजन हुआ है। अब कुछ ऑर्गेनिजम्स को मीडियम चाहिए गमीट्स को मूव कराने के लिए। अब जो वाटर में हैं प्लांट्स, एल्गी, उनको वाटर एक मीडियम है उनके लिए गमीट्स का ट्रांसफ़र के लिए। और क्योंकि वो गमीट्स रास्ते में भटक सकते हैं, डेस्टिनेशन तक ना पहुंचे, इसलिए large number of male gametes बनते हैं फीमेल गमीट्स तक पहुंचने के लिए। थाउजेंड्स में, मिलियंस में बनते हैं इस लॉस को कंपेंसेट करने के लिए। जो गमीट्स बनते हैं वो मिलियन नंबर ऑफ टाइम्स होते हैं फीमेल गमीट्स के, ताकि जो चांसेस हैं फ्यूजन के वो बढ़ जाएं। और प्लांट्स में कैसे गमीट्स जो हैं वो पहुंचते हैं, पोलन्स होते हैं मेल गमीट जो पोलिनेशन से फीमेल गमीट तक पहुंचते हैं फर्टिलाइजेशन के लिए। ये एक पिक्चर के थ्रू मैंने समझाया है कि ये देखिए फ्लावर में एंथर है मेल पार्ट, स्टिग्मा है फीमेल पार्ट, एंथर से स्टिग्मा में मेल गमीट जाएगा। अब ये सेल्फ पॉलिनेशन क्या होती है, अगर एक ही प्लांट में उसी के प्लांट से एंथर जो है, एंथर में से पोलन स्टिग्मा तक पहुंच जाए तो उसको हम कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। जैसे कि पी प्लांट में सेल्फ पॉलिनेशन पाया गया, transfer of pollen grains to stigma of stem same flower. और क्रॉस पॉलिनेशन क्या होगी, जो डायोशियस प्लांट में होगी, जहाँ पे पॉलिनेशन जो है वो प्रोसेस एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में होगा और उसके लिए एक कैरियर चाहिए होगा, जैसे कि हनी बी है या कोई भी इंसेक्ट है जो क्रॉस पॉलिनेशन करेगा, एक फ्लावर से एंथर लेके दूसरे फ्लावर के फीमेल पार्ट तक लेके जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन को हम सिनगेमी भी कहते हैं। इसका मतलब क्या है, फ्यूजन ऑफ गैमीट्स होना, जिससे एक डिप्लॉयड जाइगोट बनता है। तो फर्टिलाइजेशन और सिनगेमी जो है वो इंटरचेंजेबल टर्म्स हैं जो हम एक दूसरे के लिए यूज कर लेते हैं।
ये मैंने three type of syngamy diagram के थ्रू दिखाई है। देखिए आइसोगेमी, एनाइसोगेमी, ऊगेमी। आइसो मतलब सेम, सेम गैमीट्स हैं, मॉर्फोलॉजिकली देखिए सिमिलर हैं। एनाइसोगेमी में एक बड़ा है, एक छोटा है, और ऊगेमी में क्या होगा, एक एग होगा और एक स्पर्म होगा। तो ये है three types of syngamy. Next topic है मैकेनिज्म ऑफ पार्थेनोजेनेसिस। ये भी बच्चों पेपर में पूछा जाता है, क्या होता है, किन ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। रोटिफर, हनी बी, लिजार्ड्स, कुछ बर्ड्स, इसमें क्या होता है, फीमेल गैमीट बिना फर्टिलाइजेशन के ही एक नया ऑर्गेनिज्म बना देती है, गैमीट्स का फ्यूजन नहीं होता। इस प्रोसेस को हम पार्थेनोजेनेसिस बोलते हैं। Female gamete undergoes development to form new organism without fertilization. This phenomenon is called parthenogenesis. Next topic है कि सिनगेमी होती कहाँ है। अब अगर बॉडी के बाहर होगी तो उसे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहेंगे, अगर बॉडी के अंदर होगी तो उसे इंटरनल फर्टिलाइजेशन कहेंगे। दोनों में डिफरेंस भी पेपर में पूछ लिया जाता है। तो जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है जैसे एल्गी, फिशेज, एम्फीबियन, उनमें तो सिनगेमी वाटर में होगी, एक्सटर्नल मीडियम में, आउटसाइड द बॉडी। तो इस टाइप ऑफ गैमेटिक फ्यूजन को एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहा जाता है, क्योंकि एक्सटर्नली हो रही है, बॉडी के बाहर हो रही है। और जहां एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगी वहां पे सेक्सेस के बीच की सिंक्रोनाइजेशन बहुत अच्छी होगी, क्योंकि वाटर में ही गैमीट्स रिलीज किए गए हैं, उनको फ्यूज करना है, मेटिंग करनी है, तो उनमें सिंक्रोनी केमिकल्स के थ्रू बहुत अच्छी होनी चाहिए। ये बोनी फिशेज और फ्रॉग में पाया गया है, जहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग बनते हैं, क्योंकि गैमीट्स के फ्यूजन की पॉसिबिलिटी अच्छी होती है। और मेजर डिसएडवांटेज क्या है कि प्रेडेटर्स के वल्नरेबल होते हैं। टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म जैसे फंजाई है, हायर प्लांट है, और हम मैमल्स हैं, और जो plants bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm है, जो हायर ऑर्गेनिज्म है, उनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, जिसमें फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर होती है। एग जो है वो फीमेल बॉडी के अंदर बनेगा, जो गैमीट के साथ फ्यूज करता है। फ्यूज करेगा तो नेक्स्ट फिर जाइगोट बनेगा, और फिर वो मैच्योर होने पे फीमेल बॉडी जो है ऑर्गेनिज्म को बाहर बर्थ दे देगी। और जिनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है उसमें मेल गैमीट मोटाइल होता है, क्योंकि उसको एग के तरफ पहुंचना होता है फ्यूज करने के लिए। इस दौरान भी लार्ज नंबर ऑफ स्पर्म्स बनते हैं ताकि वो एग तक पहुंच पाए, मगर क्या होता है उनके नंबर में रिडक्शन होती जाती है एग के साथ फ्यूज करने में। तो आपने पढ़ा होगा अल्टीमेटली एक ही स्पर्म एक एग के साथ मेटिंग करता है, तो जो ऑर्गेनिज्म बनते हैं वो एक ही बनता है।
नेक्स्ट टॉपिक है, लास्ट है पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स। गैमीट बन गए, गैमीट का फ्यूजन हो गया। अब फर्टिलाइजेशन के बाद क्या पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट क्या होंगे? जाइगोट बनेगा। जाइगोट बनेगा, वो मैच्योर करेगा, उससे क्या बनेगा? एम्ब्रियो बनेगा। जाइगोट बॉडी के बाहर बन रहा है तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बॉडी के अंदर बन रहा है तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन। देखिए यहाँ पे एग और स्पर्म की फर्टिलाइजेशन हो रही है और जाइगोट बन रहा है। नेक्स्ट टॉपिक है एम्ब्रियोजेनेसिस। अब जब जाइगोट बन गया है तो वो एम्ब्रियो में डेवलप करेगा, उस प्रोसेस को हम एम्ब्रियोजेनेसिस कहते हैं। एम्ब्रियोजेनेसिस मतलब जनरेट होना, बनना। अब जाइगोट में माइटोसिस होगी और सेल डिफ्रेंशिएशन होगी, उसके बेस पे उन्होंने कैटेगराइज किया है दो कैटेगरीज में, oviparous and viviparous. Animals are categorized into oviparous and viviparous based on whether की जाइगोट बाहर बन रहा है या बॉडी के अंदर बन रहा है। अब ओवीपेरस मतलब एग लेइंग ऑर्गेनिज्म, जैसे रेप्टाइल्स हैं और बर्ड्स हैं, इसमें एग बनेगा, जब उसकी हैचिंग होगी, प्रॉपर इंक्यूबेशन पीरियड मिलेगा और कंडीशंस मिलेंगी, उसके बाद उसमें से यंग वन निकल जाएंगे। और विविपेरस मतलब जिस जो यंग वन को बर्थ देते हैं, जैसे कि ह्यूमन बीइंग, पहले जाइगोट बॉडी के अंदर बनेगा, उसके बाद वो मैच्योर होके फीमेल बॉडी के बाहर डिलीवर होगा। तो बच्चों ये भी पेपर में डिफरेंस की फॉर्म में पूछा जाता है, क्योंकि एम्ब्रियोनिक केयर और प्रोटेक्शन विविपेरस में ज़्यादा अच्छी होती है क्योंकि वो अंदर है, इसलिए उसके चांसेस के सर्वाइवल के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। अब फ्लावरिंग प्लांट में जाइगोट कैसे बनेगा? It is formed inside the ovule. Fertilization के बाद sepal and petal and stamen जो है वो खत्म हो जाते हैं, मगर जो पिस्टल फीमेल पार्ट है वो प्लांट के अटैच रहता है। ओवरी जो है वो फ्रूट में डेवलप कर जाती है, ओव्यूल जो है वो सीड में डेवलप कर जाता है, और जब फ्रूट बन जाता है तो उसके बाहर एक थिक लेयर बन जाती है पेरिकार्प की, जो उसको एक प्रोटेक्टिव फंक्शन देती है। और जब डिस्पर्सल होगा तो फिर से ये सीड जो है वो फेवरेबल कंडीशंस में जब आएंगे तो वो जर्मिनेट करके एक नया पौधा बना देंगे। ये देखिए एग्जाम्पल में दिखाया गया है किस तरह से सीड के बाहर, फ्रूट के बाहर पेरिकार्प है जो उसको प्रोटेक्टिव नेचर प्रोवाइड कर रही है। तो बच्चों इसी के साथ चैप्टर फिनिश हो गया। उम्मीद है आपको कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, कमेंट है, डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगी। और अगर आप अब ये शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ और उनको भी ये कंसेप्ट ईजी वे में समझाएंगे तो आपको और क्लियर होगा ये। तो शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए ताकि नए रिलेटेड वीडियोस आपको मिलते रहें। Thank you.